तो भाई स्वागत है आप सबको फिर से एक और नए वीडियो में। Beast Thalapathy Vijay साहब की यही एक फिल्म थी जिसने Kgf chapter 2 के सामने पीछे हटने का सोचा तक नहीं। नहीं तो आपको पता होगा यही सेम डेट पे लाल सिंह चड्ढा को आना था और जर्सी को भी आना था। अब लाल सिंह चड्ढा का मेकर्स तो काम बाकी है बोल के पीछे हट गए, लेकिन जर्सी के मेकर्स अपना जिद पकड़ के बैठे थे कि भाई हम फिल्म को रिलीज करेंगे तो सिर्फ यही डेट पे रिलीज करेंगे। Kgf chapter 2 सामने हो तो क्या हुआ, वो फिल्म अच्छी होगी तो उसे लोग जरूर देखेंगे, हमारी फिल्म अच्छी होगी तो हमारी फिल्म भी जरूर देखेंगे। पर रिलीज के दो तीन दिन पहले से जर्सी के मेकर्स को पता चल गया कि Kgf chapter 2 मार्केट में क्या तबाही मचाने वाला है। अरे एडवांस बुकिंग ही जो इतना तगड़ा था, तो जर्सी के मेकर्स ने ये डिसीजन लिया कि भाई अभी हम रहने देते हैं और हम हमारी फिल्म को दो हफ्ता बाद लाते हैं, जो कि देखा जाए तो जर्सी के मेकर्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया डिसीजन था। खैर अब Kgf chapter 2 के सामने से लाल सिंह चड्ढा हट चुका था और जर्सी भी हट चुका था, पर Thalapathy Vijay की beast अभी भी केजीएफ के सामने था। मतलब सेम डे पर रिलीज होना नहीं था, बस एक दिन का गैप था। तो अब क्या beast ने रॉकी नाम का मॉन्स्टर के सामने टिक पाया या नहीं? चिंता मत करियो भाई, आगे हम वीडियो में सब कुछ जान जाएंगे। अरे जान जाएंगे क्या यार, ये तो आप भी जानते ही होंगे कि beast हिंदी में फ्लॉप हो गया, पर तमिल में ये बहुत अच्छा किया क्योंकि ये एक तमिल फिल्म है और तमिल में विजय साहब का जलवा है। इसका मतलब ये नहीं कि हमारे साइड में उनका जलवा नहीं है, है भाई हमारे साइड में भी उनका जलवा है, पर रॉकी भाई के साथ आएंगे तो पब्लिक पहले मॉन्स्टर को ही देखना पसंद करेगा ना भाई। हाँ, पर फिर भी beast हिंदी में अच्छा खासा कमाई कर लेता अगर। चलो इसके बारे में थोड़ा विस्तार से जानते हैं। अब देखो भाई, अच्छा मूवी वो होता है जिसे सब पसंद करते हैं। मतलब आप अगर किसी एक्टर का फैन ना हो और ना ही उसे पहचानते हो, फिर भी आपको उसका फिल्म पसंद आ जाए, इसका मतलब उस फिल्म में कुछ तो बात होगा। और उसका सक्सेस के पीछे सिर्फ हीरो या हीरोइन की ही नहीं, डायरेक्टर के साथ पूरा टीम का भी बहुत बड़ा हाथ होगा। जैसे कि आप केजीएफ को ही देख लो, यश भाई साहब को, prashanth Neel भाई साहब को हमारे हिंदी साइड में ज्यादा कोई जानता ही नहीं था। अब सॉरी, लेकिन सच बताए तो हम भी यश भाई साहब को केजीएफ से पहले नहीं जानते थे, पर इनका, prashanth Neel भाई साहब का और उनका टीम का अच्छा काम और अच्छा स्टोरी होने की वजह से सब लोग केजीएफ को लाइक करने लगे और बहुत सारा प्यार देने लगे। ये होता है एक अच्छी मूवी का निशानी। और इसी हिसाब से अगर देखा जाए तो beast फेल हो जाता है। देखो माना इसमें भी बहुत ज्यादा टाइम, मेहनत, पैसा लगा है, पर क्या फायदा स्टोरी अच्छा ना हो और डायरेक्टर की विजन क्लियर ना हो तो। वैसे डायरेक्टर चाहते तो यही स्टोरी को भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिखा सकते थे, पर हमें लगता है डायरेक्टर साहब का ध्यान सिर्फ विजय जी के ऊपर ही था। जहाँ कहीं भी विजय साहब का सीन देखो फाड़ू है, पर जब बात आती है विलेन की, हाईजैक की, होस्टेजेस के चेहरे पे वो डर की, तो वहाँ डायरेक्टर साहब चूक जाते हैं। ठीक है, चलो हम इसे भी थोड़ा विस्तार से बताते हैं। तो भाई देखो, जबकि इसमें हाईजैक वाला पार्ट थोड़ा महत्वपूर्ण होने वाला है, तो इसमें कुछ ऐसा दिखाओ ना भाई जिसे देखकर ऑडियंस के मुंह से वाव निकल जाए। जैसे कि मनी हाइस्ट, इसमें प्रोफेसर की टीम कैसे अंदर जाते हैं, वहाँ कैसे कब्जा करते हैं, लोगों को डराते हैं, उन्हें फील कराते हैं कि भाई अब तो तुम्हारी लग चुकी है, जिससे कि होस्टेजेस के चेहरे पे वो डर दिखता है और हमें भी फील होता है कि भाई ये क्या हो गया, अब आगे क्या होने वाला है। मतलब सच में हम भी टेंशन में आ जाते हैं और वाव वाला फीलिंग्स आता है। पर आप अगर beast में देखोगे तो भाई गुंडे लोग दो चार गोली चला दिए, मॉल को हाईजैक कर लिए, खत्म। गुंडों का घुसना, लोगों को बेरहम तरीके से कैद करना, उनके बीच अपना जलवा दिखाना, ये सब हमें दिखाते ही नहीं भाई, जिससे कि हमें कुछ फील ही नहीं होता और ना ही टेंशन का माहौल बनता है। सिंपल तरीके से हमें सिर्फ ये पता चल जाता है कि भाई अब ये लोग मॉल को हाईजैक कर लिए है, बस वाह वाला फीलिंग्स गया तेल लेने। अब भाई देखो ऐसा फिल्मों में गुंडा का भी थोड़ा भय दिखाना चाहिए, जैसे कि बर्लिन, इसे कहते हैं लीडर। ये भाई साहब जब भाषण दे रहे होते हैं तो हॉस्टेजेस कांप रहे होते हैं। इनका कैरेक्टर ही कुछ ऐसा है यार, क्या बताए। पर बीच में गुंडा का भय नहीं यार, गुंडा का डर देखने मिलता है। ये गुंडा भाई साहब भले ही मुखौटा पहनकर भयंकर दिखना चाहता है, पर ये ना Kgf chapter 2 का वो बड़ी माँ को भी लेकर चले आए ना, फिर भी इन्हें कोई नहीं डरेगा। अरे ये डराएगा तभी तो लोग डरेंगे ना भाई। डायरेक्टर भाई साहब का तो हीरो पे फोकस है, विलन जाए बाढ़ में, इसलिए वो सिर्फ हीरो का एंट्री, एक्शन और स्वैग पे ध्यान दे रहे हैं, विलन का खौफ पे नहीं। और अगर ऐसा माहौल पे गुंडा अपना भय नहीं दिखाएगा तो टेंशन का माहौल कैसे बनेगा यार।
सही बात है।
अब आता है डिमांड वाला बात। अब अगर मनी हाइस्ट का एग्जांपल लोगे तो प्रोफेसर कैसे पुलिस वालों से बात करता था, उसका बात में एक वजन होता था, इसीलिए भी पुलिस वाले प्रोफेसर को बहुत सीरियस लेते थे। पर अगर beast का देखा जाए तो भाई इसमें ऐसा लग रहा था कि गुंडा कोई कॉमेडी कर रहा है, क्योंकि गुंडा का बात को कोई कभी भी सीरियस लिया ही नहीं। अल्ताफ जो कि इस केस को हैंडल कर रहा होता है वो भी गुंडा को हमेशा हल्के में लेता है और गुंडा से कहता है कि भाई स्टेडियम वगैरह को हाईजैक करो और कम से कम पाँच दस हजार लोगों को कैद करो और फिर अपने मांग करना, तब शायद हम तुम्हारे मांग के बारे में सोचेंगे।
गजब बेइज्जती है।
मतलब क्या है यार, गुंडा को तो ये लोग कॉमेडियन समझने लगे, तो उसका डिमांड के बारे में क्या सोचेंगे बताओ। ऐसे ढूंढोगे तो बहुत सी बातें आपको beast के अंदर दिख जाएगा, जैसे कि गुंडों का है। भाई ये गुंडे इतने निकम्मे है कि क्या बताए। चार पांच गुंडा खड़े हैं, हीरो बिल्कुल सामने है, शील्ड वगैरह कुछ भी नहीं है, फिर भी इन्हें एम करना मुश्किल हो रहा है, जो सारा गोली गलत दिशा में जा रहा है।
क्या गुंडा बनेगा रे तू?
और इसमें गुंडा लोगों का गलती भी क्या है यार, स्क्रिप्ट में पहले से लिखा है हीरो को गोली लगाने का नहीं, तो फिर ये लोग क्या करेंगे यार। राइटर और डायरेक्टर का कमाल है। वैसे भाई माना इसमें ऐसा कुछ चीजों पर शायद डायरेक्टर साहब ने ध्यान नहीं दिया हो, पर एक्टर लोग ये सब कमी पूरा कर देते हैं। Thalapathy Vijay, Pooja Hegde, योगी बाबू, गणेश सब ने एकदम बढ़िया काम किया है। और इसका जो वो गाना है Arabic kuthu, वो तो आपने सुना ही होगा, हमारे कान को अच्छे फील कराने वाला ध्वनि सुनाता है। बीजीएम भी मस्त है, एक्शन भी बढ़िया है, पर फिल्म का स्टोरी और गुंडा का भय जैसा कुछ पॉइंट्स है जिसे देखकर हमें इसकी अच्छी बातों को भी इग्नोर करने के लिए मजबूर कर देता है। और सिर्फ इसी वजह से beast में विजय जैसे बड़े एक्टर होने के बाद भी फिल्म थोड़ा फीका पड़ जाता है और मॉन्स्टर के सामने टिक पाना beast को थोड़ा मुश्किल हो जाता है। वैसे भाई आपने अगर beast देख लिया है तो इसके बारे में आपको क्या कहना है हमें कमेंट करके बताओ। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।